Hello everyone, this is Satyendra Tiwari and I welcome you all in this session. और इन सेशंस में हम vocab को आसान बनाने के रास्ते पे कैसे आगे बढ़े उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। और अगर आपने इसके पहला वाला वीडियो नहीं देखा तो वो ज़रूर देखिए, क्योंकि उस वीडियो में मैंने हमारे द्वारा की जाने वाली गलतियों के बारे में बात की है vocab को सीखने के अप्रोच को लेकर के। तो इस सेशन में हम बात करेंगे vocab को किस तरीके से हम लर्न करें कि बिना रटे भी बहुत सारे शब्द हमारे दिमाग में रह जाएं। तो पहले पहल तो ये बात आपको बड़ी अजीब सी लगती है कि how is it possible, because we have been programmed in this way कि बिना रटे शब्द के मीनिंग को कैसे याद कर सकते हो, vocab तो रटनी पड़ती है, ये बहुत डीप डाउन बैठा हुआ है। लेकिन आपके साथ एक ऐसे मेथड की मैं चर्चा करूंगा आज यहाँ पे, जहां आपको ये बात समझ आएगी कि बिना रटे भी बहुत सारे शब्दों के मतलब का हम अंदाजा लगा सकते हैं। Because अगर आप किसी भी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन या एप्टीट्यूड टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको पता है कि वहां पे कोई vocab के ऊपर हमें भाष्य नहीं लिखना, आ, कोई थ्योरेटिकल पेपर नहीं है वहां पे। You have to choose out of the four five given option choices. तो हमें शब्दों को चूज करना होता है कि कौन सा वर्ड यहां पे सही बैठेगा, क्योंकि vocab को लेकर के दो ही डायनेमिक्स हैं, एक तो शब्दों के मतलब को याद रखना और दूसरा शब्दों के सही तरह के प्रयोग को कर पाना, क्योंकि एक ही मतलब के लिए कई सारे शब्द हैं, तो कौन सा शब्द कहाँ लगाया जाए ये हमारे समझ में नहीं आता। और हमारे लिए चैलेंज है ही यही कि कौन सा शब्द कहाँ लगाया जाए, क्योंकि कई बार पर्यायवाची शब्दों की लिस्ट मिल जाती है ऑप्शन में, अब कौन सा शब्द चूज करें ये समझ ही नहीं आता। तो इन दोनों प्रॉब्लम्स को, यानी how to remember words and how to use words correctly, इन दोनों प्रॉब्लम्स को हम इस सीरीज में टैकल कर रहे हैं। तो ध्यान से आप सीखते रहिए और समझते रहिए और अपने फीडबैक देते रहिए। जैसे कि पिछले सेशन में मैंने बात की थी कि कोई भी चीज हमें तभी याद रह सकती है जब उसके साथ हम एक एसोसिएशन या कनेक्शन बिल्ड कर पाए। vocab के साथ वही मामला है, जब तक आप कनेक्शन बिल्ड नहीं करोगे, दिमाग कोई कनेक्शन एसोसिएशन बना नहीं पाएगा, तब तक चीजें हमें याद नहीं होंगी। तो उन्हीं मेथड्स में से एक बहुत ही कारगर मेथड है root word मेथड, जिसको हम पीआरएस मेथड भी कहते हैं। So here PRS stands for what? इसका मतलब होता है प्रीफिक्स, रूट एंड सफिक्स। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप हिंदी और संस्कृत में आपने संधियां सीखी हैं। एक मूल शब्द होता है, जो मूल शब्द के पहले आए वो उपसर्ग है और जो बाद में आए प्रत्यय है। और अगर हम english language में बात करें तो हमारे पास काफ़ी सारी संख्या में जो शब्द हैं, मतलब अगर मोटे तौर पे आप देखो तो 65 to 70% words root word method से आपको बनते हुए दिखाई देंगे, या कम से कम आपको जितनी आवश्यकता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में चार से पाँच हज़ार के करीब vocab स्ट्रेंथ की, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, SSC है, Banking है, यूपीएससी है, तो आपके लिए इतना नंबर काफ़ी होता है। वहीं पे अगर कुछ हायर लेवल एग्जाम जैसे हम जीआरई जैसे एग्जाम की बात करें तो थोड़ी vocab की स्ट्रेंथ वहाँ पे आपको और चाहिए होती है। लेकिन ये मेथड कैट हो, जी मैट हो, हर जगह पे कारगर है।
क्योंकि डायनेमिक्स आपने सीख लिया, तरीका सीख लिया, तो फिर तो वो हर जगह एप्लीकेबल है। जब हम रटते हैं तब उसकी सीमाएं होती हैं, समझ की कोई सीमा नहीं होती। बात समझ आ गई तो फिर आप कहीं पे भी खेल सकते हैं। तो ये मेथड देखो काम कैसे करता है। जैसे हमने बात की कि भाई कनेक्शन बनाना, कनेक्शन कैसे बनेगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक जैसे रूट वर्ड लिखा वी आई वी ए या वी आई टी ए या V I V V I T, अगर ये वर्ड कहीं पे भी आता है तो उस शब्द का लेना देना किससे जुड़ा होगा, जीवन के साथ जुड़ा होगा। अब इतनी जानकारी आपको है, और मैं अभी आपको कहूं कि आप कमेंट सेक्शन में जरा कुछ शब्द लिस्ट कर दें जहां पे आपको इन दोनों रूट का इस्तेमाल नजर आता है और उस शब्द का लेना देना जीवन से जुड़ा हो, तो शायद आप बहुत सारे शब्द लिख देंगे। आइए जरा एक्सप्लोर करते हैं कितने वर्ड्स यहां से निकल सकते हैं। तो सबसे पहला वर्ड हमारे पास निकल के आ रहा है कि किससे शुरुआत की जाए, आप बताओ। वाइटा से शुरू करें तो पहला वर्ड है वाइटल, जरूर सुना होगा आपने। इसी वाइटल सी ग्रामेटिकल प्रोफाइल को थोड़ा चेंज करो तो वाइटैलिटी आ जाएगा। इसी में थोड़ा और चेंज करो, प्रीफिक्स लगा दो तो रिवाइटल हो गया, और रिवाइटल से फिर रिवाइटैलिटी भी बन सकता है, कहीं कोई मुश्किल नहीं। फिर इसी वाइटल से अगर वर्ब फॉर्म बनानी है तो हम वाइटलाइज कर सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, ग्रामेटिकल डेरिवेटिव्स हैं, एक ही शब्द के ग्रामेटिकल डेरिवेटिव्स, यानी अगर ग्रामेटिकल प्रोफाइल आप चेंज करें तो शब्द बदलते चले जाएंगे। और वाइटलाइज के साथ आप क्या कर सकते हो, रिवाइटलाइज कर लो, किसी चीज में फिर से जान डालना। एक बार शब्दों को लिस्ट कर लेते हैं, फिर उसके बाद डिस्कशन पे आएंगे। अगला शब्द है विटामिन, सब जानते हैं विटामिन्स, राइट। फिर आपके पास शब्द आ जाता है क्या, सर्वाइव। सर्वाइव तो जीने से ही जुड़ा है ना भाई, जीवन कैसे जियोगे, तो सर्वाइव है वर्ब, तो यहां से नाउन बन जाएगा सर्वाइवल। ऐसे ही किसी प्रोजेक्ट में बहुत समय से कोई काम नहीं हुआ और ठप पड़ा है, उस उस प्रोजेक्ट को आपको क्या करना पड़ता है, रिवाइव करना होता है। रिवाइव वर्ब है, इसी से बनने वाला नाउन क्या हो गया, रिवाइवल हो गया, ठीक है। अगला शब्द इसी वाइवा से आता है विविड। आपने जरूर सुना होगा कि भाई उसने अपने एक्सपीरियंस का विविड डिस्क्रिप्शन दिया, जिसको हम कहते हैं सजीव वर्णन, विविड डिस्क्रिप्शन, विव लाइफ, सजीव, जीवंतता के साथ। इसी शब्द में चेंज कर दो, विविडली बन गया आपके पास क्या, एडवर्ब, विविडली एडवर्ब हो गया। उसके बाद आप बात करें अगले शब्द विवी सेक्शन की, बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्ड है, बात करेंगे अभी इसके बारे में। उसके बाद विवी सेक्शन से ही निकलता है शब्द एंटी विवी सेक्शनिस्ट, एंटी विवी सेक्शनिस्ट। आइए अब चलते हैं अगली स्लाइड पे। फिर से यहाँ पे सेंटर में लिखते हैं वाइवा और वाइटा, जो कि हमारा रूट वर्ड है, जड़ है ये, और इसी जड़ से ये सारी ब्रांचेस निकल रही हैं। तो अगला शब्द आपके पास आ रहा है यहाँ से लास्ट वर्ड हमने क्या लिखा, एंटी विविसेक्शनिस्ट। एक बहुत प्यारा शब्द आता है विवी पैरस, जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी कई बार एग्जाम्स में पूछा हुआ है, विवी पैरस। फिर यहीं से बड़ा प्यारा एक शब्द आता है विवेशियस। विवेशियस खासतौर से लेडीज को डिस्क्राइब करने के लिए, she is a vivacious lady. अभी इन शब्दों पे मैं थोड़ी थोड़ी चर्चा करूंगा, पहले एक बार लिस्ट कर लें, क्योंकि देखो मेरा भी दिमाग वैसे ही फंक्शन कर रहा है जैसा आपका फंक्शन करना चाहिए। This is called mind mapping technique. There is one root, but दिमाग अपने आप प्रोग्रामिंग से शब्द बताते चला जाएगा। तो मुझे, मैं भी दिमाग से अपने निकलवा रहा हूँ कि भाई अगला शब्द बताओ। तो विवेसियस से अगर ग्रामेटिकल प्रोफाइल चेंज करो तो भाई विवेसिटी हो जाएगा। यहीं से एक प्यारा शब्द विवास भी आता है, ये म्यूजिक में इस्तेमाल होता है एक्चुअली। ये शब्द कैसे यूज होता है बताता हूँ अभी। कन्वीवियल शब्द आता है आपके पास, convivial. Shahrukh Khan is a convivial host, this is a very convivial atmosphere, ऐसे इस वर्ड को यूज करते हैं। Now the next word is, और कौन सा शब्द हो सकता है, वाइवेरियम। यस, वाइवेरियम। वाइवेरियम का मतलब वो ग्लास का फ्लास्क जिसमें आप जीवों को रखते हैं, जैसे हर्बेरियम फाइल याद आ रही बचपन में, हर्बल से हर्बेरियम, तो ये वाइवेरियम है। So it's a kind of glass flask जिसमें आप जीवों को रख सकते हैं, वहां उसके अंदर इस तरह का एटमॉस्फेयर है, जैसे कि एक्वेरियम होता है फिशेस के लिए, एक्वा वाटर है, तो वहां से ये शब्द जुड़ा हुआ है। अगला कौन सा वर्ड आ सकता है यहाँ से? वाइवेरियम, कन्वीवियल, कन्वीवियलिटी, विवेसिटी हो गया। फॉरेन एक्सप्रेशन एक बड़ा प्यारा सा है, वॉन बिवॉन, बॉन बिवॉन या बॉन विवर भी कहते हैं ऐसे लोगों को, ठीक है। और अगला शब्द है आपके पास जॉय डी विवर, जॉय डी विवर। अब आप देखें तो पहले इतने सारे शब्दों का थोड़ा सा इतिहास समझ लें, उसके बाद बात आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। आओ फटाफट देखो, बिना ग्रामेटिकल प्रोफाइल के बात बनेगी नहीं। So someone who feels that you can learn vocabulary in isolation just by mugging up Hindi meaning, so that is not going to help you out, because उसका कोई फायदा नहीं है, पेपर में कोई आपसे पूछेगा नहीं। यहाँ पे जो पूरी कहानी चलती है वो किस आधार पे चलती है कि शब्द को आप यूज कर पा रहे हैं या नहीं, और यूज करने के लिए ग्रामेटिकल प्रोफाइल की अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है, बिकॉज जो ब्लैंक प्लेस है वो खुद बताता है कि what kind of grammatical profile is required over there. वहाँ एक नाउन का शब्द चाहिए, एडजेक्टिव चाहिए, वर्ब चाहिए, एडवर्ब चाहिए। इसीलिए हमेशा जब भी आप शब्दों को सीखें, अपनी वोकैब को बेहतर करने की यात्रा पर निकलें, तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि उन शब्दों के ग्रामेटिकल डेरिवेटिव्स और ग्रामेटिकल प्रोफाइल्स ध्यान में रहने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे हमारे जो गवर्नमेंट सेक्टर एग्जाम्स हैं उनमें आपकी नॉलेज बेसिक लेवल पे ही चेक की जाती है। जैसे SSC के एग्जाम ग्रामेटिकल डेरिवेटिव पे बहुत खेलते हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन।
ठीक है। So group B C D की नौकरियां आपको यहाँ से मिलती हैं, सी और डी की ज़्यादातर। तो उनमें बेसिक लेवल पे, अब आपको अगर एनर्जी, एनर्जाइज, एनर्जेटिक और एनर्जेटिकली का फर्क नहीं पता तो शब्द तो बहुत बेसिक है, but these are four different grammatical derivatives. So you have to look at that blank place, you have to figure it out that what kind of grammatical profile is required, and on that basis you choose the right word over there. तो आइए फटाफट इन शब्दों को भी समझ लें। वाइटल जो शब्द है, देखो ये एडजेक्टिव का शब्द है, साथ ही साथ नाउन के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। वाइटल का मतलब होता है वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे कि जीवन के लिए ऑक्सीजन का इंपॉर्टेंस है, वही है वाइटल, राइट। तो कोई भी चीज़ अगर हम कहते हैं ना ये बहुत ही वाइटल है, इसका मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, like oxygen is vital for us, उसके बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। तो जिस तरह से जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता, उस तरह की अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट हो, अर्जेंट हो, तो वहाँ पे आप क्या लगाएंगे, वहाँ पे लगाएंगे वाइटल। ऐसी वाइटल्स जब आप सुनते हो, एस लगा दिया जाता है, तो डेफिनेटली वो नाउन बन जाता है और ये अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज होता है। जैसे कोई बीमार व्यक्ति है तो उनके वाइटल्स स्टेबल हैं क्या, यानी वो जो स्क्रीन होती है वहाँ पे रीडिंग्स आ रही होती हैं कि हार्ट ठीक से धड़क रहा है क्या, लिवर ठीक से काम कर रहा है क्या, you know lungs ठीक से काम कर रहे हैं। तो जो भी आपके इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं जिनके ऊपर हमारा जीवन आश्रित होता है, उनके जो डेटा है वो वाइटल्स हैं। ऐसी किसी कंपनी, किसी ऑर्गेनाइजेशन के जो फाइनेंशियल वाइटल्स हैं, यानी जिससे ये पता लगता है कि अच्छा हाँ कंपनी के हालात ठीक ठाक हैं क्या, कहीं कंपनी में कोई घपलेबाजी तो नहीं हो रही, you know, तो वो वाइटल्स इसमें आ जाए, यानी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसके लिए वाइटल नाउन के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। वाइटैलिटी तो डेफिनेटली ये शब्द नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहा जाएगा अगर मैं थोड़ा और स्पेसिफिक हो जाऊं। I T Y suffix यहाँ पे लगा हुआ है, जिसकी शुद्ध हिंदी हो सकती है जीवंतता। जैसे कहा जाए कि vitality from your face is missing these days, आजकल तुम्हारा चेहरा उतरा उतरा रहता है, चेहरे में जीवंतता नजर नहीं आती, वो है वाइटैलिटी। अब यहाँ पे जो री लग गया है प्रीफिक्स, यहाँ री का मतलब हो गया अगेन, जबकि री का मतलब बैक भी होता है। जब गाड़ी आप रिवर्स गियर में डालते हैं तो V E R S root word है, टर्न, री बैक, तो रिवर्स का मतलब पीछे मुड़ना हो गया। और यही ब्यूटी है, मैंने लास्ट सेशन में भी बात की थी कि पूरे सेशन की सीरीज मैं नए तरीके से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, राइट, जिससे आपको काफी बातें समझ में आ जाएंगी। तो एक प्रीफिक्स या एक रूट के एक से ज्यादा मतलब हो सकते हैं। तो आर ई री का मतलब बैक भी होता है और री का मतलब अगेन भी होता है। यहाँ अगेन है, रिवाइटल यानी जो आपके अंदर फिर से जान डाल दे। रिवाइटल करके एक दवा भी आती थी ना, बहुत सारे लोग, बहुत सारे सेलिब्रिटीज ने एडवर्टीजमेंट करी है उसकी कि जीवन में ऊर्जा का फिर से संचार करने के लिए रिवाइटल। सो वही है रिवाइटल एंड then रिवाइटैलिटी। तो ग्रामेटिकल प्रोफाइल वही है, ठीक है, बस यहाँ पे प्रीफिक्सेस जुड़ गए। तो हमें ये समझ आना चाहिए, कई बार हमें लगता है कि नहीं नया ही शब्द आ गया क्या, ये तो मुझे पता ही नहीं, ऐसा नहीं होता, उसी वर्ड्स में आगे पीछे जोड़ के नए शब्द बनते हैं। तो इसीलिए मैंने कहा कि अगर रूट वर्ड की तकनीक या टेक्निक आपको समझ आ गई तो फिर रटना आपका कम हो जाता है, आप बहुत आसानी से अंदाजा लगाना शुरू करते हैं, शब्द की मीनिंग आपको दिखने लग जाती है। इस मेथड के बड़े फायदे हैं, लंबी से लंबी स्पेलिंग्स याद रहेगी आपको, आपका उच्चारण भी सुधरता है। एक अलग से वीडियो बनाऊंगा इसके फायदे के बारे में आपके लिए।
अभी इन शब्दों पे बात कर लें। वाइटलाइज वर्ब है, डेफिनेटली किसी चीज के अंदर जान डालना। अब देखो, अब रटने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि पता लग गया ये वर्ब है तो इसका मतलब वाइटा जान के साथ है, लाइफ के साथ है, तो किसी चीज को वाइटलाइज कर रहे हो इसका मतलब आप उस चीज को लाइफ दे रहे हैं, लाइफ दे रहे हैं, जीवन प्रदान कर रहे हैं। रिवाइटलाइज करना यानी वो चीज ठंडा पड़ गया था, आप उसको अगेन री यहाँ पे फिर से अगेन हो गया, फिर से उसके अंदर जान डाल रहे हो, वाइटलाइज कर रहे हो। विटामिन्स बताने की आवश्यकता ही नहीं है, नाउन है, हमारे शरीर के लिए कितना आवश्यक है, हमारे जीवन के लिए कितना आवश्यक है वो आप जानते हैं। उसके बाद बात करें सर्वाइव की, सर्वाइवल की, तो ये शब्द सब आप जानते हैं, बस हम एक नए चश्मे से देख रहे हैं कि जीवन को सर्वाइव करना, जीवन को जीना, वहीं से सर्वाइवल आ गया, सर्वाइवल टेक्निक्स, राइट। वैसे रिवाइव है, वी आई वी लाइफ है, री का मतलब अगेन, यानी कोई चीज खत्म हो गई हो आप उसको फिर से रिवाइवल उसका कर रहे हैं, तो रिवाइवल नाउन के तौर पे, रिवाइव वर्ब के तौर पे यूज होता आपको नजर आता है। ऐसे ही आप जब विविड का इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब क्या, सजीव चित्र, जैसे मैंने कहा, इसके साथ ये शब्द दिमाग में बिठा लो, विविड डिस्क्रिप्शन, तो हमेशा याद रहेगा। और एक छोटी सी टिप यहाँ पे, vocab टिप, वो क्या है कि whenever you come across a new word, always try to make a phrase with that word. अगर सेंटेंस नहीं बन पा रहा तो कम से कम एक और शब्द के साथ उसकी जोड़ी बना लो। उसके साथ क्या होगा, दिमाग में एक एसोसिएशन बिल्ड हो जाएगा, एक कनेक्शन बिल्ड हो जाएगा, जिसके बेसिस पे आप उस शब्द को याद रख पाएंगे। तो विविड डिस्क्रिप्शन याद कर लिया तो बात समझ आएगी। थोड़े और सिचुएशन देता हूँ। स्कूल के दिनों में जब कोई पोएट्री पोएम आपको याद करने के लिए कहा जाता था, कोई स्टोरी सुनानी होती थी, या आपके स्कूल में भाषण प्रतियोगिता है, स्पीच, एलोक्यूशन, तो वहां पे कोई चीज अगर आप रट के बोल रहे हो ना, so that simply reflects that yes you just mugged up that stuff, आपने उसको रटा हुआ है। तो रट के बोलने वाले व्यक्ति के बोलने के तरीके से ये साफ जाहिर होता है कि वो रट के बोल रहा है, because you will not be aware about the weight of the word, कि किस शब्द का क्या वजन है, कहाँ पे मुझे पॉज लेना है, कहाँ मेरी आवाज़ ऊपर जानी चाहिए, कहाँ नीचे जानी चाहिए। बिकॉज जब आप कोई चीज़ रटे होते हैं तो मन में बहुत डर होता है कि जो रटा है कहीं वो भूल ना जाए, और भूल गया तो फिर मैं क्या करूँगा। <laughs> तो इसलिए उसका जो डिस्क्रिप्शन उस समय वो विविड डिस्क्रिप्शन नहीं है। बट वहीं पे अगर कोई चीज़ आपने अच्छे से समझी है, जज्ब की है, आत्मसात की है, वो आपको अच्छे से पता है, तो जब आप उसको डिस्क्राइब करते हैं तो लग, लग, ये लग रहा होता है कि yes you own that content, आप उस कंटेंट को ओन करते हैं, वो आपका ही है, वो उधार का नहीं है, और एक सजीवता और जीवंतता आ जाती है। आप भी कमेंट में बताइएगा क्या ये सेशन आपको जीवंत लग रहा है या नहीं। तो this is called the vivid description because you have command over something, you do know that thing in and out, and that simply reflects while you deliver that stuff, right? तो ये कहानी है यहाँ पे। तो विविड वही होता है, विविडली डेफिनेटली एल वाई लगाओगे जब आप एडजेक्टिव में तो वो एडवर्ब बन जाएगा। विविसेक्शन शब्द बहुत इंटरेस्टिंग है। विव का मतलब लाइफ और सेक्ट का मतलब काटना होता है एक्चुअली। इसी सेक्ट से शब्द निकला हुआ है सेक्टर, यहीं से निकला हुआ है मल्टी सेक्टोरल ग्रोथ, यानी यहाँ से ही शहर सेक्टर में बटे होते हैं, यहीं से बाइसेक्शन आप मैथ्स में पढ़ते हैं, बाई का मतलब दो, यानी आपने दो टुकड़े में कर दिया, बाइसेक्टर। तो विविसेक्शन का क्या मतलब है? लाइफ को काटना। बड़ा अजीब सा लगेगा शब्द पहली नजर में, प्राइमा फेसी कि यार कौन से लाइफ की काटने की बात हो रही है। तो विविसेक्शन एक्चुअली इस्तेमाल होता है जब आप जीवों के ऊपर, जानवरों के ऊपर, जीव जंतुओं के ऊपर परीक्षण करते हैं मेडिकल पर्पसेस के लिए, राइट। तो जैसे ट्रायल्स होते हैं ना दवाओं के, तो पहले तो जानवरों पे होते हैं, फिर बाद में इंसानों पे होते हैं। तो उसके लिए उनके ऊपर चीरफाड़ करना। अब जब हम बायोलॉजी की क्लासेस में स्कूल के दिनों में एंटर करते हैं तो वहाँ मेंढक के साथ चीरफाड़ कर रहे हो, केंचुए के साथ कर रहे हो, तो वो भी क्या है, वो भी विविसेक्शन है। तो उसी को कहा जाता है विविसेक्शन। अब देखो ये शब्द कैसे आपके दिमाग में बैठ गया, बैठ गया या नहीं बैठ गया, बताइएगा कमेंट में। बैठ जाता है शब्द हमेशा के लिए, अब कोई रटने की जरूरत नहीं है। और शब्द बना कैसे वो भी समझ में आ गया, विविसेक्शन। और रूट वर्ड में एक अलग से मैं वीडियो रिकॉर्ड करूंगा जिसमें सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स, टर्म्स मैं समझाऊंगा आपको। अभी तो मैं सीधे उसके काम की बात कर रहा हूं कि कितना काम का है कि एक वर्ड से इतने सारे शब्दों की समझ। सो विविसेक्शन हो गया। अब एंटी विविसेक्शनिस्ट, जरा ये शब्द देखो, एंटी का मतलब अगेंस्ट, विविसेक्शन आपको पता ही है, और लास्ट में आईएसटी लगा करके कॉमन नाउन बना दिया, यानी वो लोग जो विविसेक्शन के खिलाफ हैं। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये आवाज उठाते हैं कि भाई जानवरों को तुम चीरफाड़ कर रहे हो, ये क्या है। मान लो हमें किसी और ग्रह का पता लगे जिस ग्रह के लोग ये कहें कि ले आओ धरती से, इतने सारे इंसान हैं ये, राइट, लिटाओ इनको टेबल पे, करते हैं चीरफाड़, साढ़े सात अरब हो गए ये, उनकी जनसंख्या कम हो तो क्या हम इंसानों को अच्छा लगेगा? तो वो व्यू पॉइंट के भाई जीवों पे दया दिखाइए, आ, कम से कम जितने में काम चल सके उतना भी सेक्शन करें। तो जो लोग इस पूरी प्रक्रिया के खिलाफ आवाज उठाते हैं, they are called anti, because A N T I prefix है जिसका मतलब ही होता है अगेंस्ट। तो एंटी विविसेक्शनिस्ट यानी जो लोग विविसेक्शन के खिलाफ आवाज उठाएं, they are called anti vivisectionist, simple, right. तो ये शब्द कॉमन नाउन हो गया, it is a common word for all those people जो विविसेक्शन के खिलाफ हैं। आइए अगले स्लाइड पर चलते हैं। विविपैरस शब्द भी बड़ा प्यारा सा शब्द है। पी ए आर एक्चुअली बर्थ के लिए इस्तेमाल होता है और इसीलिए माओ को बच्चों के जन्म देने के बाद जब डिप्रेशन का दौर आता है तो आपने सुना होगा उसको कहते हैं पोस्टपार्टम डिप्रेशन। तो पी ए आर रूट वर्ड है बर्थ के लिए, जन्म के लिए, क्योंकि बच्चे के जन्म के बाद माओ के अंदर बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, बायोकेमिकल चेंजेस होते हैं, and because of that there will be a certain you know period of depression. तो उसको क्या कहा जाता है, postpartum depression. It's a very common phenomenon, you must have come across this particular term. तो अब ये, मैंने बस आपको सहारा दिया है कि पैर आपको याद हो, दिमाग में बैठ जाएगा, अच्छा हाँ बर्थ के साथ जुड़ा हुआ है। तो विविपैरस का मतलब वो जीव जो बच्चे पैदा करते हैं, क्योंकि देखो दो तरह की पैदाइश है, अंडे देने वाले जीव और बच्चे देने वाले जीव। तो जो बच्चे पैदा करते हैं, जो मैमल्स हैं, जिसमें हम इंसान भी आते हैं, मैमल्स को क्या कहा जाता है, they are called viviparous, यानी वो ऑफस्प्रिंग्स देते हैं, बच्चे देते हैं। जबकि वहीं पे जो अंडे देने वाले जीव हैं, अब वो इस रूट से नहीं आता तो इसका कलर चेंज कर देते हैं, लेकिन इसके साथ कनेक्टेड हो जाएगा, वो होगा ओवी पैरस। तो ये भी याद रखो आप, because ovi, ovum root word है अंडे के लिए, वहीं से आता है ओवल शेप, अंडाकार शेप किसी चीज का हो तो ओवम ओवी, समझ में आ रहा है? तो वही है कहानी है। तो रूट वर्ड ओवी पैरस, अंडे देने वाले जीव। अब ओवल से बहुत सारे और शब्द भी आएंगे, बट अभी हम रुक जाएंगे, यहीं से सब ओवुलेशन की प्रक्रिया और ये सब आता है। तो वो अंडे देने वाले हो गए, ये बच्चे देने वाले हो गए। वाइवेशियस बहुत प्यारा शब्द है, वाइवेशियस, राइट। अब अगली बार कोई लेडी आपको मिले जो फुल ऑफ एनर्जी है, फुल एनर्जेटिक है, बहुत ही प्लेजेंट पर्सनालिटी है, उसके आते ही बिल्कुल हर तरफ बाहर सी आ जाती है, सो आप उसकी तारीफ में ये कह सकते हैं you are a vivacious person, right. उसको भी बड़ा अच्छा लगेगा। अच्छा, ब्यूटीफुल के अलावा भी होता है तारीफ के लिए कुछ शब्द। हाँ जी, तो तारीफ के लिए हमारे पास बहुत सारे शब्द हैं, खासतौर से लेडीज़ के लिए तो बहुत सारे हैं, आ, उनकी सुंदरता के लिए एक्चुअली हमारे पास होती है गरीबी शब्दों की, तो लेडीज़ के लिए हमने ब्यूटीफुल लगा रखा है और हैंडसम लगा रखा है पुरुषों के लिए, बट पुरुषों की बहुत सारी और भी क्वालिटीज़ हैं और महिलाओं की बहुत क्वालिटीज़ हैं। तो इवन ब्यूटी से भी जुड़े हुए अलग अलग आस्पेक्ट और उसके लिए अलग अलग शब्द हैं, तो ये भी एक है शब्द। अब जैसे मुझे यहाँ पे जो एग्जाम्पल ध्यान में आता है, वो जब वी मेट, उस फिल्म को भी काफ़ी समय हो गया, 2007 में आई थी। सो उसमें जो करीना कपूर का कैरेक्टर है उसको आप कह सकते हैं that is the character of a vivacious lady, particularly in the first half of the film, right. जो फिल्म का पहला हाफ है उसमें तो बहुत हाईली एनर्जेटिक बनी है शाहिद कपूर, और एक कल्ट फिल्म मानी जाती है इम्तियाज़ अली की, वो केस स्टडी के तौर पे भी आप उसको देख सकते हैं, कभी फिर बात करेंगे उसके बारे में। तो एनीवे, तो वहां पे फर्स्ट हाफ में she the character of Geet was of a vivacious lady, full of life, full of energy, जीवंतता से भरा हुआ। तो जनरली इस शब्द का इस्तेमाल लेडीज के साथ ही होता है। तो इसका मतलब क्या हो गया, फुल ऑफ लाइफ, जो जीवन से भरा हुआ हो, बिल्कुल एनर्जेटिक हो। इसके लिए एक और अच्छा शब्द जो एक और रूट वर्ड से ध्यान में आ रहा है वो होता है sanguine personality. Sanguine root word है ब्लड के लिए एक्चुअली, तो यानी खून, जोश, गर्मी, राइट। तो वो वाली चीज, तो सैंग्विन पर्सनालिटी का मतलब someone is very enthusiastic, very lively person, so that is the vivacious. अब वहीं से आता है विवेसिटी, समझ में आ गया भाई, नाउन हो गया, इसी का नाउन फॉर्म है। तो the quality of being vivacious, उसी को विवेसिटी कहोगे, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, भाववाचक संज्ञा। और विवैस जो शब्द है ना, ये एक्चुअली टिपिकली एडवर्ब के तौर पे भी इस्तेमाल होता है, नाउन पे भी कर सकते हो, बट एडवर्ब में खास तौर से म्यूजिक के तौर पे इस्तेमाल हो, म्यूजिक की फील्ड में इस्तेमाल होता है, तौर पे नहीं। कहाँ पे, जैसे जब गाने को थोड़ा सा ना अप टेम्पो करना हो, टेम्पो बढ़ाना हो, अब जैसे वो ऑर्केस्ट्रा के होते हैं ना मास्टर जो बता रहे होते हैं अच्छा थोड़ा सा टेम्पो और बढ़ाओ गाने का, तो वो होता है विवैस, यानी थोड़ी सी उसकी स्पीड और बढ़ाओ और एनर्जेटिक करो, थोड़ा स्पीड अप करो गाने को, तो अप टेम्पो करने को विवैस कहते हैं। कन्वीवियल, अब ये भी शब्द देखो आपका एडजेक्टिव है और इससे बनने वाला नाउन क्या हो जाएगा, that would be conviviality. Conviviality, उच्चारण भी, प्रोनाउंसिएशन भी आपकी ठीक होती है, स्पीकिंग भी निखरती है। तो this word is noun, this word is adjective. अब जैसे आप कन्वीवियल के साथ अगर किसी शब्द की जोड़ी बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं कि भाई यहाँ पे बहुत ही कन्वीवियल एटमॉस्फेयर है, राइट, कन्वीवियल एटमॉस्फेयर, तो यानी बहुत ही फ्रेंडली, लाइवली, वही इसका मतलब वही है लाइवली, क्योंकि लाइफ से जुड़ा हुआ है, बहुत ही लाइवली हो, एनर्जेटिक हो। He is a convivial host, he is a convivial person. तो जैसे विवेसियस का ज़्यादातर इस्तेमाल लेडीज़ के साथ ही होता है, कन्वीवियल का इस्तेमाल पुरुषों के साथ होता है, like he is a convivial guy, but पुरुषों के साथ साथ ये एटमॉस्फेयर और माहौल के लिए भी होता है। तो कहीं का माहौल बहुत ही क्या कह सकते हैं आप, congenial, it's again a very good word, right, he is a very congenial person, congeniality noun बन गया उससे। तो जो बड़े कंजीनियल हो, फ्रेंडली हो, राइट, उसको आप क्या कहोगे, that would be called convivial atmosphere. तो कन्वीवियल एटमॉस्फेयर भी हो सकता है और कन्वीवियल पर्सन भी हो सकता है। यहाँ पे एक शब्द और मैं he is a convivial guy भी जोड़ देता हूँ, आपको ध्यान में रहेगा। वाइवेरियम आपको समझ में आ ही गया भाई, जो भी एक इस तरह का ग्लास फ्लास्क जहाँ पे आप जीवों को रख सकें वो वाइवेरियम है। कन्वीवियलिटी इसी शब्द का नाउन फॉर्म है, तो मतलब this is abstract noun actually, typically ये क्या हो गया, एबीएन हो गया, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। जैसे कहा जाए कि your conviviality from your face is missing, तो अब इसका क्या मतलब कि वो जो, जो एनर्जी होती थी तुम्हारे चेहरे पे भाई वो एकदम मिसिंग है, क्या हो गया तुम्हारी जिंदगी में, बड़े उदास रहते हो, you have these you know long faces, what's the reason behind that. Bon vivant, joie de vivre, और भी फॉरेन एक्सप्रेशन है लाइक वाइवला, बट जितना लिखा उसी की बात कर लेते हैं। बॉन विवॉन का मतलब होता है, देखो बॉन अपने आप में it's a root word, the meaning is good, बहुत सारे शब्द आते हैं यहाँ से, यहीं से बोनस आता है, bonanza, bonhomie, right, bon, ben, bene, benefit, beneficial, beneficiary, right, bonanza, and then you have benevolence, beneficent, benefaction, फिर इनके ऑपोजिट भी होते हैं मैलिफैक्शन, मैलोवेलेंट, तो पूरा डायनामिक्स है। रूट वर्ड से फायदे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें ना तो सिनोनिम एंटोनिम के बहुत सारे यहाँ पे पेयर हैं, यानी आपको वर्ड का मतलब ना भी पता हो ना तो भी आप करेक्ट एंटोनिम बता दोगे, ऐसी पावर है इस मेथड की। अब जैसे कि अगर बेन बॉन बेनी लगा हो तो ऑपोजिट में मैल या मैला लगा होता है, ये पता है। तो अगर बेनोवलेंट शब्द नहीं भी पता है और उसका ऑपोजिट पूछ रहे हैं तो आपको देखना है कि इस ऑप्शन में एम ए एल लगा है शुरू में, मेलोवेलेंट उसका ऑपोजिट हो जाता है, वोल का मतलब चाहने वाला, बेन का मतलब गुड, तो भला चाहने वाला बेनोवेलेंट है, बुरा चाहने वाला मेलोवेलेंट हो गया। परोपकारी बेनिफिसेंट है तो अपरोपकारी मैलिफिसेंट हो गया। बेनेडिक्शन, किसी को अच्छी चीजें बोलना है, डिक्ट बोलना, तो मैलेडिक्शन, अब किसी को अभिशाप दे रहे हैं, कर्स कर रहे हैं, बुरा बोल रहे हैं। तो this is the power of this particular methodology, पूरा जखीरा आ जाता है शब्दों का, और ये सीरीज चलती रहेगी। और मैं एक ही दिन, क्योंकि टाइम मिल नहीं पाता, तो मैं आज वीडियोस रिकॉर्ड कर रहा हूँ, संडे है आज, तो ये वीडियोस आपको एक एक करके मिलती चली जाएंगी और आप इनको एक साथ देखते रहिए, अपने डायनेमिक्स को बेहतर करते रहिए, vocab की अंडरस्टैंडिंग को। तो बॉन विवॉन, विव का मतलब लाइफ है, तो कई बार ये फीलिंग आ सकती है कि अच्छा अच्छा जीवन जीने वाले को हम बॉन विवॉन कहते हैं, बट ऐसा है नहीं।
बॉन विवॉन शब्द के लिए आप एग्जाम्पल <laughs> मुझे ध्यान आता है विजय माल्या साहब का, बहुत किंग साइज लाइफ उन्होंने जी, देश से बाहर हैं अभी। तो someone who leads a very lavish lifestyle, particularly in terms of eating and drinking, they are called bon vivant or bon viveur। ये शब्द भी इस्तेमाल होता है। ये पेपर में, कैट के पेपर में, आपको जैट के पेपर में कई बार ये शब्द देखने को मिले। एक्स ए टी जो एक्सलराई के लिए हमारे देश का लीडिंग मैनेजमेंट संस्थान है, वहां पे पूछे गए। फॉरेन एक्सप्रेशन बहुत पूछे जाते हैं। And joie de vivre, it's again joy of life, French भाषा का शब्द है जिसका अंग्रेजी में अनुवाद हो गया जॉय ऑफ लाइफ। तो जीवन और जीवन से जुड़े हुए कुछ शब्द यहाँ पे डिस्कस किए, राइट। इनसे बहुत सारे और ब्रांचिंग होगी, बट मैं हर सेशन को चाहता हूँ कि वो छोटा रहे, सो दैट आप इसको एक बार में आसानी से देख पाएँ और इस डायनामिक्स को आप समझ पाएँ। तो इस पर्टिकुलर रूट वर्ड के लिए यहीं तक विराम लगाते हैं। बाकी कमेंट सेक्शन में मैं इंतजार करूंगा कि अगर आप इस रूट वर्ड से और सारे शब्द लिखेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा, क्योंकि शब्द अभी और भी हैं, बट ये ऐसे शब्द हैं जो आपके पेपर के लिए मोर देन सफिशिएंट हैं। इतने में आपका काम बन जाएगा, क्योंकि ज्ञान की कोई सीमा नहीं है, बट ज्ञान को थोड़ा सा सीमित भी रखना है जिसकी ज़रूरत है आपको। तो ये आपकी ज़रूरत से बहुत ज़्यादा है, और आप शब्दों का एडिशन करना चाहें कमेंट सेक्शन में तो बिल्कुल वेलकम है। That's all for this session, thank you very much.